नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे वेदांता शेयर के बारे में। आपको पता है इस शेयर की जो है छः अलग से एंटिटीज़ जो है लिस्ट होने वाली है, उससे रिलेटेड क्या लेटेस्ट अपडेट है और क्या भी जो है न्यू डेवलपमेंट जो है वेदांता ग्रुप से रिलेटेड अभी सामने आई है, वो हम आपको जो है गाइस इस पर क्लियर करके देंगे। और जो इनके लेंडर्स अभी उनके रिगार्डिंग एक अपडेट है ये कि वो भी जो है ज़्यादा खुश नहीं है गाइस। जो ये वेदांता की मैनेजमेंट ने डिसीजन लिया कि वो अपना जो है सिक्स एंटिटीज़ को अलग से लिस्ट करेंगे, उनकी भी उन्होंने जो है नाखुशी एक ज़ाहिर की है। और जो इन्वेस्टर्स हैं उनका भी थोड़ा कॉन्फिडेंस हिला है जब से उनको पता लगा कि वेदांता पे जो है लोन भी है, कितना लोन है, कितना डेप्ट है, वो भी हम आपको बताएंगे। तो गाइज़, अगर आप इस ग्रुप में इन्वेस्टेड है या इन्वेस्टमेंट करने की सोच रहे हैं तो वीडियो जो है एंड तक ज़रूर जो है देखिएगा। तो चलिए स्टॉक का आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो गाइज़, जैसा कि आपको पता है वेदांता का जो है अभी छः एंटिटीज़ जो है अलग से लिस्ट होगी और जो है इससे जो है आपको हर वेदांता शेयर पे उस एंटिटी का एक स्टॉक जो है मिलेगा। लेकिन जो अभी न्यूज़ आ रही है वो एक काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ आ रही है गाइस वेदांता के लिए। वो ये है कि वेदांता के ऊपर बहुत बड़ा एक लोन है, आइसबर्ग जितना बड़ा लोन है, थ्री बिलियन का जो है डेप्ट है गाइस वेदांता पे, जो एक काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ है। और ऊपर से जो क्या बोलते हैं लेंडर्स है वेदांता के, वो भी इतना ज़्यादा खुश नहीं है वेदांता के इस स्प्लिट से। वो नहीं चाहते कि वेदांता की छः कंपनियां अलग से लिस्ट हो। तो ग्रुप में अभी भी थोड़ी अनबन है, क्योंकि जो ये एक तो डेप्ट का प्रॉब्लम है, इनके जो बॉन्ड्स का वगैरह था प्रॉब्लम, उसकी वजह से इन पे डेप्ट भी काफ़ी था। और इन्वेस्टर्स भी जो है काफ़ी खुश नहीं है, खासकर जो इनके लेंडर्स हैं वो भी इतने ज़्यादा खुश नहीं है वेदांता के इस डिसीजन से। तो अभी जो है आने वाले टाइम में थोड़ी प्रॉब्लम जो है वेदांता को हो सकती है गाइस लेंडर्स को मनाने में और थोड़े इन्वेस्टर्स को मनाने में, क्योंकि अभी जो है यहाँ पे एक जो ये लोन सामने आया है, इससे जो है वेदांता का जो है प्रॉब्लम बढ़ सकता है। कंपनी कोशिश तो करेगा गाइस अपना डेप्ट कम करने की, तभी कंपनी ने जो है अपना जो है ये निर्णय लेके वो सिक्स एंटिटीज़ को अलग से लिस्ट करेगी। लेकिन अभी भी जो है काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम वेदांता के लिए ये है, थ्री बिलियन डॉलर का जो इन पे डेप्ट है और लेंडर्स जो इनसे नाखुश है इस डिसीजन से। तो देखते हैं आगे क्या होता है, क्या लेटेस्ट अपडेट आता है मैनेजमेंट के द्वारा, लेंडर्स द्वारा, सारा हम आपको एक्सप्लेन करेंगे। तो अभी यही LATEST NEWS है गाइस वेदांता से रिलेटेड। कोई भी LATEST NEWS आती है तो हम आपको जो है एक्सप्लेन करके देंगे।